अम्बा माई के इस पावन धर्ती पर जहां सामाजिक न्याय की गंगोत्री शुरू हुई थी उन शाहु माराज के प्रती नमन करते हुए आधर्णिया मंच सर्व प्रत्थम मैं सब आपकी माफी मांगता हूँ क्योंकि यह मेरी आदत है नहीं मैं नेता हूँ नहीं अभीनेता हूँ जिसके लिए लोग तटस्त बैठे रहें मैं एक पत्रकार हूँ और समय का भान मुझे रहता है लेकिन क्या करें व्याख्यान देना यह मेरा पेशा पत्रकार था लिखता था पिर टीवी पे आया तो दो तीन-तीन मिनट की बाइट होती थी यूट्यूब पे दस से पंदरा मिनट तक बोलना पड़ता है लेकिन इदी आज मुझे शहर शहर घूम के बोलना पड़ रहा है तो कहिना कहीं मुझे लगता है कि भारत का नागरिक होने का दाइत पो भी मुझे निभाना होगा हमारे पुर्खों ने जो पुर्णे के काम किये है विदी उसको बरबाद न होने देने की कोई अभिलाशा मेरे मन में है तो फिर मुझे थोड़ो सा हट के काम करना होगा इसी लिए लगतार पिछले तीन मेहने से पूरे भारत म लगातार बोलता हुआ जा रहा हूं कई भाषन भी बार हो रहे है कई बार बाते होती है क्योंकि पीछले 10 साल का लेखा जोखा यही मुझे देना है चुनाओ का समय है और इस बार लगातार प्रवचन या भाषन इसले देना हैं कि में बोलता हूँ ये भाशन नहीं ये प्रवचन नहीं है ये जगराता है ये जनजागरन का काम है और इसलिए जब कोई बुलाता है तो मैं कहता हूँ कि बिल्कुल आउंगा मुझे काफी दिनों से प्रयास हो रहा था तो जब मैंने कहा कि मैं पूने में हूँ कल परसो पूने में था फिर शि पढ़ने के लिए मराटी अकबार भी मिलता था तो पुढ़ारी था और उसका कोलापूर से कोलापूर में मेरे बहुत सारे सैनी स्कूल के मित्र है मेरे संजेदुमान से लेकर बहुत सारे आए है तो इनके द्वारा भी मुझे लगातार कोलापूर क्या ही ये समझ आ रहा मैं कोलापूर भले नहीं आया हूँ लेकिन कोलापूर मैं जी रहा था मेरे उन तमाम दोस्तों के साथ जो दस साल की उम्र से मेरे साथ थे और फिर जवानी में हमने अलग-अलग रास्ते अपनाए हैं मुझे भी नहीं लग रहा था कि मैं पत्रकार हूँ लेकिन मुझे बा आपको नेट नहीं मिलता, कई ऐसी जगह होती है, जहां नेट पर आप बात नहीं कर सकते हैं, तो कहीं न कहीं आफिस के काम सफर होते हैं, आफिस में रोज एक शो चलता है, दुपेर को मिड़े मुद्दा वित अशोक वान कड़े, अब उसमें अशोक वान कड़े गायब थे तीन दिनों से तो आफिस बड़ा चिंतित था, फिर उसके बाद डायरेक्ट हिट एक प्रोग्राम मेरा रोज होता है, उस चैनल पे हो, फिर उसके बाद अजीद अंजुम से लेके प्रग्या तक सब रोज फोन कर रहे हैं कि ऐसा कैसा चलेगा, ऐसा कैसा चलेगा, यार यह तुम क्या शुरू कर दिया तुमने, इधर बहुत सफर होता है, तो मैं आज एक कुछ डेवलप्मेंट हुई है, उस डेवलप्मेंट के साथ मैं बात शुरू करता हूँ, और वहीं, वहीं से बात शुरू होगी, कि हमें आज सम्विधान और लोकतंत्र की बात क्यों करनी पड़ रही, आज एक सुभे सुभे मतलब दुपेर को एक खबर आई, इंदोर जैसे शेहर में, एका एक कॉंग्रेस का उम्मिद्वार, बीजेपी के एक विधायक के गारी में बैठ कर, कलेक्टर कर रहा ले जाता है, और विड्रॉ कर लेता है अपना फॉर्म, अब इंद 25, 25 इंडिपेंडन्ट तो ऐसे ही खड़े हो जाते हैं, और इंदोर जैसे शेहर में, क्रांती बंब नाम का जो उम्मिद्वार था, उसने एका एक विड्रॉ कर लिया, जिस शेहर में मैंने पत्रकारिता शुरू की, मुझे लगा कि कॉंग्रेस के इतने बुरे दिन आये कि इस उम्मिद्वार ने एका एक कैसा विड्रॉ किया, वो कोई दागी उम्मिद्वार था नहीं, अपने स्कूल के जमाने में राजनिती हर कॉलेज में इनुविशिटी की राजनिती होती है, कॉलेज की राजनिती होती है, तब की राजनिती की थी बाद में उशिक्षा शे बैग्राउंड के ही हो सभी राजनितिक दलों में सभी टाइप के लोग मिलते हैं लेकिन जब आज पता पड़ा तो क्योंकि मैं इंदोर में मेरी पत्रकारिता शुरू कर चुका हूँ तो काफी बाकी चैनल्स के बीबीसी से लेके तमाम लोग मुझे कॉल कर रहे थे यह कैसा हो गया, what is the reason behind it? मुझे भी समझ में नहीं आ रहा तो क्या हुआ? फिर बाद में पता पड़ा कि 17-18 साल पहले कोई केस था, उस केस में 26 तारिक को धारा 307 जूड़ी गई अटेम्टो मर्ड़त और उसे बोला गया कि आपको एक तारिक को कोर्ट में पेश होना है उसे लगा 307 लगने के बाद शायद बेल भी नहीं मिलेगी, तो यह मुझे चुनाओ लड़ने देंगे कि नहीं लड़ने देंगे पर कल किसी सामुही कारेकरम में वो गया था, कही सामाजी कारेकरम था, उसे यह बताया गया कि जब आप कल जेल चले जाओगे एक तारिक को, उसके बाद नगर निगम के लोग इंजिनियर निकलेंगे आपने कॉलेज की नपती करने, वो कॉलेज की जमीन का फिर से एक बार यह करेंगे और आपकी कुछ बिल्डिंग एक गिराई जाएगी, आप कोट में लड़ते रहेगा, बाद में जो होगा होगा, लेकिन आज तो इतना डैमेज होगा आपको, और यदि इसी सबी लपड़े से आपको मुक्त होना हो, तो आपको चुनाओ से भी ड्रॉ करना यह सिलसिलेवार हो रहा है, इसके पहले खजुराओं में, मध्यपरदेश के बीजेपी के अध्यक्स चुनाओ लड़ रहे है वीडी शर्मा, उनके खिलाब समाजवादी पार्टी का उम्मीदवार था, इंडिया गड़बंदन ने उन्हें उम्मीदवार बनाया था, उनक में जिस उम्मीदवार ने अपने फॉर्म पे प्रपोजल करके तीन लोगों के सिगनेचर करवाई थी, उसमें उसके दामात थे, जीजा था, भांजा था, और बिजनेस पार्टनर था, तीनों लोगों ने एक अफिडेवीट दिया, मैजिस्टेट के सामने, कि इस फॉर्म के चुनाओ में ही भाज़ पाको एक सांसद मिला, निर्विरोध चुनाओ जीत के आया सूरत कर, यदि यही लोग तन्तर है, यही प्रजा तन्तर है, तो फिर एक बार आजादी की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार होना चाहिए, क्योंकि यह लोग तन्तर और प्रजा त रहा है यदि सहीर समय पे उस पौधे को उखाड के नहीं फेकोगे तो ये विशला व्रुक्ष जब बड़ा होगा तो उसके बाद ना प्रजा तंत्र रहेगा ना लोग तंत्र रहेगा ना समीधान रहेगा ना आपके अधिकार रहेंगे क्या हम मनुस्मूती वाले दिनों मे जीने के लिए तैयार है ये सवाल में आपके बीच में छोड़के जा रहा है प्रधान मंत्री कहते हैं कि लोग डरा रहे हैं प्रधान मंत्री कहते हैं कि अफवा फैलाते हैं लोग की समीधान बदलेगा स्वयम अंबढकर जी भी आए तो समीधान नहीं बदल सकते प्रधा कारण है यदि प्रदान मंत्री के दो-दो उम्मिद्वार लोग सभा के पब्लिक ली अपने भाशन में कहते है कि 370 पार इसलिए होना है कि हमें समीधान बदलना है यदि हेगडे कहता है करनाटक में कि हमें समीधान बदलना है इसलिए 370 चाहिए और इन तमाम वक्तवियों के बाद यदि भारतिय जनता पार्टी का शिर्ष नित्रुत्वच चुप है तो इसके बारे में ये मानना होगा कि क्या ये मू कसम्मती है और इससे भी आगे जाके मैं कहता हूँ प्रधान मंत्री के आर्थिक सलाकार समीति के अध्यक्ष है दिवराय बहुत बड़े अर्थशास्ति समझे जाते हैं इस देश के आने वाली समय में देश के आर्थिक निती कैसी होगी ये बताने वाला जो शक्स है वो एक आर्टिकल लिख्य कहता है कि इस देश में अब समविधान बदलने की जरुरत है क्योंकि ये समविधान अब खराब हो चुका है बेकार हो चुका है ये अमेंडमन करने लाइक भी नहीं बचा ये ब्रिटिश कॉलिनियल कानुनों की वो कहता है कि we will have to go back to the drawing board to rewrite the constitution कुण सा कॉलिनियल एक्ट कुण सा ब्रिटिश कॉलिनियल एक्ट की बुवा आती है विश्व के बहतरीन समविधानों को स्टड़ी करने के बाद धाईस साल तक सेकडों घंटे की चर्चाए परिचर्चाए लाखों कागज बरबाद करने के पाद इस देश के तमाम भुजी दिवियों ने एक समविधान बनाया यह समविधान ऐसा नहीं आया कि बाबा साब आम बढ़कर को रात को सो गएते और सुबह उनके किताब पाई गई सिराने और सुबह उटके वो किताब लेके आये कि ये देश का समविधान है मुझे रात को मिल गया यदि समविधान कैसा बना यह देखना है तो पार्लेमेंट के लाइबरिर में जाके एक-एक बहस डॉक्यमेंटर है एक-एक शब्द फुल स्टॉप और कामों के उपर बहस हुई है तब जाके विश्व के बहतरी समविधानों के साथ निचोड निकाल कर और इस देश की सामाजिक स्थिति ये देश किसी देश की साथ कंपिर करने वाली बात नहीं है उपर माध वीफ है अपने आप में सेक्डो भाषा हैं अलग-अलग संस्पुतियां हैं अलग-अलग परंपराएं हैं चाहे पूजा की हो चाहे शादी की हो चाहे खान-पान की हो चाहे पहनने की हो इन तमाम लोगों को यदि एक छट के नीचे लाना हो और सभी का इंट्रेस्ट संभाल के यदि आपको इस द लेकिन सिस्टेमेटिकली समवीधान बदला जा रहा है, क्योंकि ये समवीधान ताना शाह को जगा नहीं देता, जब ये समवीधान, समवीधान सभा ने अंग्यक्रूत किया था, तो एक दिन पहले 25 नुवेंबर को ड्राफ्टिंग कमिटी के चेर्मन होने के नाते बाबा सा अंग्यकर ने भाशन दिया, उस भाशन में उन्होंने एक डर बताया, उन्होंने कहा कि मुझे ये भी डर है, कि कहीं ऐसा समय इस देश पे नहीं आए, कि लोक तंत्र के मुखोटे में एक ताना शाह जन मिले, और ये डर मेरा इसलिए है, कि हमारे समाज में व्यक्ति पूजा होती है, जिस समाज में अशिक्षा हो, जिस समाज में शिक्षा का स्तर नीचे हो, जिस समाज में असमानताय हो, उस समाज में यदि व्यक्ति पूजा होने लगी, तो उस व्यक्ति की भी पूजा जिसकी होती है, वो उस लाइक है की नहीं है, ये भी एक डाउट ले वाली बात है और ऐसे व्यक्ति की जब व्यक्ति पूजा होने लगती है तो फिर ताना शाहा जन्म लेता है मैं आज सैलूड करता हूँ आप मिड़कर जी को कि उन्होंने उन्नुच से उन्पचास में क्या होने वाला है यह देख लिया था शायद इतने दूर दर्शी थे हो आज सम्विधान इसले बदलना चाहिए क्योंकि इन्होंने एक देश एक चुनाओ और योग पार्टी एक दल यही होने जा रहा है जो सूरत में हुआ जो इंदोर में हुआ आज जो खजराओं में हुआ यह इसका ट्रेलर है प्रदानमंत्री कहते हैं न कि अभी तक 10 साल में जो किया मैंने ओ ट्रेलर है फिल्म अभी बाकी है तो यदि ये ट्रेलर है तो ये फिल्म कितनी घिनोनी होगी कि आपको याद रखना होगा आज ये देश 75 साल की गाता गा रहा है अमृत काल का समय पुरा देश सेलिबरेट कर रहा है सरकार जब्रन हमको celebrate करवा रही है कि अमरुत काल है वीश का गूट लेते हुए कोई अमरुत काल को celebrate नहीं कर सकता कोई भी समाज में अमरुत काल तब आता है जब समाज में समरस्ता हो डर नाम की चीज ना हो क्या हम मुगलों के राज में जी रहे हैं क्या हम अंग्रेजों के राज में जी रहे जो डर के जी है आज हमें डर क्यूं लग रहा है आज बोलने का डर आज सुनने का डर मैं जानता हूं आज ऐसे भी कुछ लोग है जो रिष्टे में मेरे खून के रिष्टेदार इस कोलहपूर में है खून का रिष्टा है मेरा उनका वो आज इसलिए नहीं आये इस सभा में जानते हुए क्योंकि वो जहां नोकरी कर रहे है वो लोग सत्तापक्ष के साथ है वो वहां नोकरी करता है कई मालिक को पता पढ़ गया कि मैं मेरे भाई को मिलने आया जो भाई सत्ता को चैलेंज देता या सत्ता को ललकार का है तो कहीं मेरी नोकरी नहीं जाए यह डर नहीं है तो क्या है आज मुझे गर्व है कि इस कोलापुरी इस नगरी में कम से कम कुछ तो मर्द देखे मैंने क्यों सरकार के खिलाब कुछ आवाज उटती है तो उसको कम से कम सुनने के लिए आये है लोग मुझे टाइगर कहते है मैं टाइगर नहीं हूँ टाइगर आप लोग है क्योंकि आज के देट में बोलने वाले मिल जाएंगे सुनने वाले मिलते नहीं हर एक को डर लगता है और मैं कोई ऐसी बात नहीं बताने जा रहा हूँ आपको कि जो बहुत बिरली है सिर्फ मैं देखता हूँ ये बाते आप महसूस करते हैं क्या महेंगाई आप महसूस नहीं कर रहे है आज तमाम अपना हमारे बहनों को पूछिये क्या उनकी खाने के ठाली सिकूर्ती नहीं जा रही है क्या आपके बच्चों के एजुकेशन सिकूर्ती नहीं जा रहे है क्या 2014 के बाद हर जगा compromise नहीं करना पड़ रहा है क्या हुआ इस देश को क्यों महेंगाई control में नहीं आती बेरोजगारी का आलम इतना है कि जैसा लड़का जवान होते जाता है वैसे माबाप की चिंताएं बढ़ती है लोग कहते हैं कि बेटा जवान हो गया अब मैं चिंता मुक्त हो गया हूँ हमारे देश में ऐसा समय आ गया है कि बेटा जवान होता है तो माबाप की चिंताएं बढ़ती है क्योंकि बेटे को नोकरी नहीं इस frustration में उसको भविष्च नहीं दिखता इस frustration में कुछ और किसी संगत में नपड़ जाए इसलिए बुडे माबाप लगातार अपने बच्चों का ध्यान रखते है शायद उन्हें उतनी तकलीब बच्चा छोटा था तब भी नहीं हुई बच्चा जवान होने पे हो रहा है इसके लिए कुन जिम्मेदार है क्या हम इसके लिए पाकिस्तान और चाइना को जिम्मेदार मानेंगे हम कांग्रेस का रोना कितने दिन तक रोएंगे कब तक रोएंगे 2014 से लेके 2024 तक 10 साल तो दे दिया है आपको इस 10 साल में आपने क्या किया इस दस साल की उपलब्दियां आप गिनाई है और मैं दावे के साथ कहता हूँ कि हमारे प्रधान मंत्रीजी से लेके तमाम नेताओं के पास जो सत्ता में दस साल से सत्ता भोग रहे मक्खन खा रहे है उनके पास भी उपलब्दी बताने की जगा नहीं जब आपके तरकश में तो तीर नहीं जब आपके पास बताने के लिए कुछ नहीं तो फिर आप दुसरे का देखते हो आपको आपका मैनिफेस्टो क्या है गोशना पत्र क्या है ये बताने की हिम्मत नहीं होती क्योंकि 2014 में जो लबबा जी 2019 का क्या हुआ भैसाब पहले उसकी बात करे तो फिर आपने अपना गोशना पत्र छोड़के दुसरे के गोशना पत्र पे बात करें और यदि दुसरे का गोशना पत्र भी बात करनी हो तो उस गोशना पत्र को पढ़िया उस गोचना पत्र में जो कमिया है उजागर कीजिए लेकिन ये तो मत बताईए जो उस गोचना पत्र में है ही नहीं ये तो मत बताईए कि हिंदू के घर के महिलाओ का मंगर सुत्र खीच के मुसल्मानों के घर दिया जाएगा ये तो मत बताईए कि आपके पास चार फ्लैट है तो उसमें से तीन फ्लैट खीच के आपको किसी अलपसंक्यकों दिये जाएंगे ये तो मत बताईए कि आपके घर में जमीन हो तो जमीन का बटवारा अलपसंक्यकों में किया जाएगा ये कहां लिखा है और हमारे प्रधान मंत्री इस बात को भूल जाते कि उदेश के प्रधान मंत्री है प्रधान मंत्री पत की गरिमा है हमने कई प्रधान मंत्री देखे तीस साल के मेरे दिल्ली के वास्तवे में मैंने कई प्रधान मंत्रियों को नजदिक से भी देखा उनका प्रचार भी देखा लेकिन हर प्रधान मंत्री एक राजनितिक दल का नेता होता है लेकिन उसके पहले भी वो प्रधान मंत्री होता है वो हमेशा उस गरीमा को ध्यान रखता है यदि छुचोरापन प्रधान मंत नरिंदर मुदी क्या है तो मैं बोलता हूँ और प्रधान मंत्री पत्की शपत लेते हो तो पूरे राष्टर के प्रधान मंत्री होते हो आपको कम से कम अपनी नहीं शरम आती है कम से कम उन 143 करोड लोगों की तो शरम कर लीजिये जिस हिजाब से आप जूड बोलते हैं जिस हिजाब से आप दंगे भड़काने का काम करते हैं आज एक यफाय अर्दर जुई आसाम में क्योंकि हमारे ग्रह मंत्री का कोई एक फेक वीडियो चला वो वीडियो ये कहता है कि यदि मैं सत्ता में आ गया तो मैं रिजर्वेशन खतम कर दूँगा मैं जानता हूँ कि अमिश शाजी ने कभी नहीं कहा जिसा लेकिन ये वीडियो फेक है फेक चला वीडियो अमिश शाजी का ये वीडियो फेक है ग्रह मंत्री का वीडियो फेक है बीजेपी ने कंप्लेंट कर दी हो मिनिस्ट्री ने कंप्लेंट कर दी पूरा देश का पुलिस डिपार्टमेंट सर पे बल खड़ा हो गया आनन फालन में कंप्लेंट कर दी रेवंत रेड़ी तेलंगाना की मुख्यमंत्री है उन्होंने भी वो वीडियो शेर किया किसे के साथ उन्हें भी नोटिस मिला कि आप आईए तमाम टेलिफोन मेरे मुबाइल जो भी लैपटाप जो यूज करते हैं सब लेके आईए पुलिस ने उनको समझ सी चुकिया यह फायर की उनके खिलाब बाकी कॉंग्रेसियों खिलाब यह फायर की ऐसा ही होना चाहिए मेरी अपिक्षा ऐसा ही है इस देश से मैं आज दिल्ली पुलिस को साधुवाद देता हूं धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने फेक वीडियो पे इतना पूरंत एक्शन लिया लेकिन फिर राहुल गांधी का एक वीडियो था इदर से आलू दालूंगा उदर से सोना निकालेगा वो वीडियो पे एक्शन क्यों नहीं लिया उसके पहले प्रधान मंत्री स्वैम कहते है उत्रप्रदेश के चुनाओं में कि एक कॉंग्रेस के नेता को ये भी पता नहीं है वो कहता है कि नॉर्थ इस्ट का एपल लंडन के बजार में क्यों नहीं बिकता अरे मुर्ख नॉर्थ इस्ट में एपल नहीं होता ये भी पता नहीं होता राहुल गांधी ने कभी एपल नहीं कहा था पाइन एपल कहा था यह हमारा दुरभाग गया कि हमारे पास ऐसा अनपड़ प्रधान मंत्री है जिसको पाइन एपल और एपल का फरक नहीं समझ में आता है उसके बाद जब 288 करोड रुपे क्याश्च मिला एक जैन नाम के व्यापारी के पास इतर के वो रेड जैन पे मारनी थी वो जैन समाजवादी पार्टी का नेता नहीं है प्रधान मंत्री पूरे चुनाव में बोलते गए कि देखिए यह समाजवादी पार्टी का पैसा पकड़ा है कैसे नोट के थप्या दिखे आपको तब आपने जोट नहीं बोला तब यह फायार दर्ज नहीं हुई तब कहां गई थ चुनाओ के निर्णाए को बाधित नहीं कर रहे हैं यह आलोप नहीं लग सकते हमारे देश की खिलाडियां ऑलम्पिक मेडल लाने वाली हमारी बेटियां जब उनकी इज़त लूटता है एक बीजेपी का गुंड़ा जो सांसद है उसके खिलाब जब कंप्लेंट करती है पुलीस में तो कंप्लेंट तक नहीं ली जाती है उन देश के होनहार बेटियों को सर्वोचे नयायले के दरवाजे पे जाना पड़ता है यह फायार लिखवाने के लिए सर्वोचे नयायले के आदेश पर यह फायार लिखी जाती है और वो गुंड़ा आज भी शान से घुम रहा है बाहर और वो चुनाओ भी लड़ेगा तो आज चले नहीं होगा तब दिल्ली पुलीस कहा गई थी तब दिल्ली पुलीस की एक्शन कहा गई थी क्या जूट बोलने का लाइसंस सत्ता में आने के बाद सरिफ अमिश शाह जी और नरेंद्र मोदी जी को मिला है क्या यदि आप ही को लाइसंस मिला है तो फिर इस जीट का जवाब जनता देगी सम्विधान का खत्रा जो बार-बार मैं बोलता हूं यह जो लोग वक्तवे दे रहे हैं मैं यहां तक सिमीत नहीं आता हमारे यहां तेरा मेंबर के एक कॉंस्टिटुशन बेंच ने एक निर्णे दिया था कि सम्विधान में जितना चाय संशुदन कर लो सम्विधान के ढाचे को आप हाथ में लगा सकते हैं और वही तकलीब देयर डिसीजन आदर्निया नरेंद्र मुदीजी के लिए कि सर्वोच नेयले ने कहा कि दिली सरकार है चुनी हुई सरकार है हर पास साल बाद इस सरकार को जाके जनता के बीच में अपना लेखा जोखा देना होता है तो इस सरकार को इतना तो अधिकार होना चाहिए कि जिन अधिकारियों के द्वारा सरकार राज करती है उसका ट्रांसपर पोस्टिंग तो सरकार करें ये अधिकार क्या दे दिया केजरिवाल सरकार को नरेंद्र मोदी की सरकार एक नया कानून बना के लाई NCR Act और उस कानून में सारी शक्तिया इलेक्टर गवर्मेंट के लेली और LG को दे दी लेटरन गवर्नर को क्या ये सरवोचे नयायलाई का आदर है सरवोचे नयायलाई ने सम्विधान की परिभाशा करते हुए यदि कोई निरनाय दिया तो उस निरनाय के खिलाप आप कानून लाकर क्या बताना चाहते हैं आप यही बताना चाहते हैं कि जिस सविधान के कश्टोडियन सुप्रिम कोट है उस सविधान को ही हम नहीं मानते इसलिए डर है कि सविधान बतलेगा इसके बाद सरवोचे नयाय लेके फिर सविधान पीट ने एक निरने दिया कि इस देश में चुनाओ जो है लोकतंत्र हमारे सविधान के आत्मा है और चुनाओ कैसे हो निस्पक्ष हो यह देखने के लिए जो आयोग है चुनाओ आयोग इस आयोग में निस्पक्षता होनी चाहिए इसके लिए आयोग में जो नियुक्तिया होगी उसमें प्रधान मंत्री रहेंगे कमिटे में विपक्ष के बड़े नेता रहेंगे और सरवोचे नयाय दिश रहेंगे ताकि पक्ष विपक्ष और एक नाय दिश तीनों के चलते नियुक्तियां होगी ताकि ऐसे लोग वहाँ बैठे जो लोग वाकई निस्पक्ष चुनाव करवाएंगे तब ही तो लोग तंत्र रहेगा नहीं तो एकी पार्टी के लोग सरलगातार चुनाव जीत के जाएंगे लेकिन जैसा ये निर्णाया सरोचनायले का अगले लोग सबाधिविशन में फिर एक कानून लाया और उस कानून के तहट प्रधान मंत्री उनका एक कैबिनेट मिनिस्टर और निर्णाव अपोजिशन तए करेगा मतलब दो एक तरफ और एक एक तरफ उसके बाद जो नियुक्तिया हुई है चुनाव आयोग में विपक्ष के नेता लगातार चिलाते रहे कि अरे भाई ये कौन है ये आदमी गलत है इस आदमी को नहीं रखना चाहिए लेकिन दो ने बोल दिया रखना चाहिए तो रख दिये गए तो क्या चुनाव आयोग हमारे सरकार के धरबार के निर्ट्यांगना हो गए है क्या चुनाव आयोग पामिरियन कुत्ता हो गया है जो अपने मालिक के दीव है बिस्कुट के पीछे पूछ इलाते हुए उसकी सेवा करेगा यदि चुनाव आयोग ऐसा है तो निस्पक्ष चुनाव कैसे और निस्पक्ष चुनाव नहीं है तो फिर लोगतंत्र कहा और जब लोगतंत्र ही नहीं है तो फिर सविधान कहा इसलिए हर उस समविधानिक जो प्षित्र है जो जहना ट्रांस्परेंसी होनी चाहिए वहाँ असमवईधानिक लोगों को बिठाय गया है इसलिए यदि मायावती का भतिजा कुछ कहता है तो उसके खिलाब चुनाव आयोग यफायार दर्श करवाती है और जब प्रदान मंत्री ने ये कहा कि मुसल्मानों को हिंदों का मंगल सुत्र खिच के दिया जा रहा है तो उसके बाद उन्होंने नोटीज दिया अज्जक्ष को उन्हें कहा कि नहीं अभी ये नोटीज दिया उनका जवाब आएगा उस जवाब को हम आराम से देखेंगे और तै करेंगे कि गलत बोला या सही बोला या फायार उसी दिन क्यों निदर्ज होती क्योंकि कौन पामिरियन कुट्ता अपने मालिक को काटेगा वो तो पूछ लाएगा तो क्या आप एक शाहिज चुनाव से इसी लिए जनजागरण की जरुद है सवाल भाजपा का नहीं है मैं ये कहता हूँ कि एक पत्रकार होने के नाते पत्रकार के साथ एक दुर्भाग्य होता है अच्छा पत्रकार इमानदार पत्रकार हमेशा विपक्ष का साथी होता है क्योंकि सवाल पत्रकार सरकार को पूछेगा चाइना क्यों आया मैं जाके किसी जितरम यचुरी को तो नहीं पूछूंगा कि भाई साब आप बताईए चाइना को कैसा आने दिया आपने वो पुले कार मैं सरकार में थोड़ी हूँ जो है उसको पूछो ना यार मैं भी यही सवाल सरकार को पूछ रहा हूँ और मुर्क आदमे तू भी मुझे पूछ रहा है तो सवाल तो सरकार को पूछने होंगे जब आप सत्ता में आते हो तो एक घोशना पत्र लेके आते हो और ओगोशना पत्र के हिसाब से आप सरकार चलाते हो कि नहीं चलाते हो यह सवाल कोई तो पूछेगा और यदि मेडिया यह सवाल पूछता है तो दोस्दूरी कहां से हो गया जब कॉंग्रेस की सरकार थे तब लोग हमको कहते थे कि यह कॉंग्रेसी नेता कहते थे यह केने वाले भ्रष्ट कहने लगें और वो कॉंग्रेसी मुझे जो संगी कहते थे आज मुझे अपना सगा समझने लगें यह मैं तो उसी रोल में हूं लेकिन यह लगातार चीजे बदलती इसलिए है कि लोग सत्ता में बदलते हैं जो सत्ता में आता है उसके साथ बहुत सारी कीज़ उसको करनी होती है और हम बार-बार उसी को सवाल पूछते हैं तो अब इस सरकार को यह सवाल पूछा तो इतना नागावार क्यों गुज़रता है मैं कोई भाषण में कोई किसी को दंगा करने के लिए तो नहीं उसका राता है मैं सिरिफ सभीधान बचाओ और अपना मददान करो सभीधान कैसा खत्रे में ये बताने का प्रयास कर रहा हूँ लोक कंत्र कैसा खत्रे में बताने का प्यायर कर रहा हूं और Uttarpradesh गौर्बेमेंट ने ब्लैंकेट आरडर निकाला है कि आशोक वानकड़े का कोई भी भाषन चुनाओ तक अब कुत्रपदेश की भूमी पे नहीं होगा अलाबाद से लेके तमाम जगा पे मेरे भाषन समापत होगे उनने कहा कि भाष साब आप कैसा करें मैंने बोला कुछ नहीं जिस दिन भाषन है उस दिन मैंने वरा डिजिटल भाषन दूँगा बोलूँगा सबको लोगों तक तो बाच चाहिए लोगों के बीच में टालिया बच उसमें खुशी नहीं है आथ आपके दिल में उतरनी चाहिए आज सब्विधान खत्रे में है देश खत्रे में है और देश इसले खत्रे में है कि किसी भी देश की उन्नती उसके आर्थिक नितियों से मानगे आज मैं जब बोलता हूँ आज याद रखेगा मेरे शब्द किसी भी धिन हम लंका होने जा रहे है सुबह उठेंगे यहां पेट्रोल के लाइन लगेगी पेट्रोल पंपे और देखते देखते आग भड़क जाएगी और पता पड़ेगा कि हमारे पास पैसी नहीं 2014 तक देश के उपर माकर चौपन लाख करोड़ के निट पिछले बजेट में मेरे सरकार ने मतलब हमारी सरकार ने जितने कमाई की जितना इंकमिंग है जितना रिसिप्स है जितने पैसे है उससे बावन प्रतिश्चत हम सिरिप ब्याज अदाईगी में दे रहे है बचे हुए 48 प्रतिशत में हम देश चला रहे हैं एक साल के लिए आप स्वयम सब अपना घर चलाते हैं आप इमेजिन करिए आपके तनका का 52 प्रतिशत देदिया आप बैज में दोगे चलाओगे और जो 27-28 का जो बजट आएगा कैलक्लेशन से इसके मनगणत कहानी नहीं है जब 27-28 का बजट आएगा तो हमारी जितनी रिसीट होगी वो टोटल सव प्रतिशत ब्याज और इस्टॉल्मेंट में जाएगी और ये देश 27-28 का बजट 100% डेफिसिट होगा और जब जाएगा तो उसको कहा जाएगा कि अभी स्रीकुष्ण का मंदिर भी तो बनाना है अभी ये भी तो मंदिर बनना है मध्यपदेश सरकार जब शिवराज सिंग आदरनेश जा रहे थे उन्होंने 25 कोलिड़ गोशित किये थे जा हनुमान की मंदिर हैं वहां हनुमान कोलिड़ या फला कोलिड़ परा कोलिड़ महाकाल कोलिड़ और मध्यपदेश सरकार हर मेने 2000 करोड रुपए लोन लेती है यह जब नाय मुख्यमंत्री नहीं बना पुना ना मुख्यमंत्री एक्टिंग पोजिशन पे था वत अब कियरट हमें को जिन्दा नहीं रहेगा तो मंदिर में जाएगा कौन यह मंदिर किसके लिए है भगवान के लिए क्या आपको लगता है भगवान इतने कमजोर है कि उनको हमको मंदिर बना के देना पड़ रहा है राम लला आयोध्या आये है अरे राम लला आयोध्या में थे पहले से थे जो राम को लाया है उसी को हम लाएंगे कोन राम को लाया किसके अवकाद है वो सोयमाएं ये मुर्ख ये समझने लगे कि हमने राम को लाया है तो इससे जज़ा हिंदुत्व का अपमान नहीं है इतना ज़्यादा राम का अपमान नहीं है और राम आयोद्या में होंगे भी तो मेरा दावा है जब जब ये नेता आयोद्या जाते है राम कुछ दिनों के लिए इधर उदर जाते होंगे जहेल है राम भी इनको जहेल नहीं पाएगा क्योंकि राम तो एक वचनी थे यह तो बहुचनी है और इस वचनी जो आपसे वह पता नहीं क्योंकि पूर्ण करते के हमारे है तो बोलते हैं एकनाशिंदे किसाद चला गया हूँ और एकनाशिंदे मुझे पता ही नहीं मेरी यहाँ है मैं एक विदान सभा गया एक बार तो वहाँ पे एक मंत्री क्या नाम बताए उन्हें ने मुझे बोला कि ने आप दो मिनट के लिए तो चेंबर में आईए गये तो बने कुछ आमारे है यह मेले बड़े आपके फैन है और मिलना चाहते है तो सब को बता रहते हैं इस पार्टी में मिलने नहीं हो किसी का मत बताओ कौन याद रखेगा मैं जाके होटेल में जाओंगा तब तक फ्लेश आएगा इसमें से तीन उधर से इधर हो गए होंगे उधर से उधर हो गए होंगे बड़ी बात है मेरे लिए किस पार्टी से हो यह मत बताओ क्योंकि किदर से कौन कहा जाता है कैसी विचारधारा बदलती है और इन बिकने वाले बिकाओं माल को यदि हम भीजते है तो हमरे से ज़्यादा नाला एक और मुर्ख कोई नहीं यह हमें देखना होगा बार बार मैं कहता हूँ हर राजनितिक दिल में अच्छे लोग होते हर राजनितिक दिल में बुरे होते है अरे एक मर्द को भेजो अपना नुमाइंदा बना के कि जो पार्लामेंट में उसके सरकार भी हो तो आवाज उठाए अपने सरकार के खिलाब भी बोलने के आवाज उठाए कि मैं कॉलापूर का सांसद हूँ होगी डबल इंजिन की सरकार लेकिन मेरी समस्याओं का अभी तक निदान क्यों नहीं हुआ आज मैं पूछताओं ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर को आज मैं पूछताओं आरबन डेवलोप्मेंट को आज मैं पूछता हूँ रूरल डेवलोप्मेंट को, आज मैं पूछता हूँ एग्रिकल्चर मिनिस्टर को नहीं नहीं वो सवाल नहीं पूछ हमरी सरकार है न बात में ढागते हमको ऐसे नामर्दों को भेजोगे, तो माफ करना अपने आपको मर्द बोलने का अधिकार हमको भी नहीं है क्योंकि जो नुमाइंदा भेजते हुए दिए वो नपुसक है तो फिर उसके साथ ही भी सब वहीं होते हैं बड़े कड़े शब्दों में बोल रहा हूँ मैं क्योंकि मैंने इसी विदा लोक सभा में मेरे तीस साल के दिल्ली के वास्तवे में मैंने दाहारते हुए लोगों को देखा अपने ही पार्टी के घरते हुए लोगों को घरते हुए देखा और मंत्रियों को फड़पडाते हुए देखा क्योंकि उनीक असांस है तो उसका सवाल पूछता है लेकिन 2014 के बाद तो कवालो की टोली बैठ गई है पारलेमेंट में दो गाते हैं और बाकि सब टालिया बजाते हैं आज यहां हम भी देखेंगे आज यहां हम भी देखेंगे हमारा कैबिनेट कवालो का टोला हो गया है वो भी वहीं दो गाते हैं और बाकि सब वो सूर में गाए बेसूरे में गाए वो हिंदे में गाए उर्दू में गाए बस हाजिया हम भी देखेंगे पर पीछे टाली बजाना है कि टाली बजाने वालों से निकलना जरूरी है इसलिए जब आप बटन दबाते हो 30 सेकंड का टाइम लेके तो एक ऐसा समय है आपके पास उस समय एक अच्छे इंसान को जो विचार धारा नहीं बदलता हो जो खोके लेके बोके जैसा मखण खाने के लिए इधर-उदर मून ही मारता हो जिसको अपना कोलापूर छोड़के कहीं गौहटी और उदर-उदर के पेड़ पोदे देखने की इच्छा नहीं होती हो ऐसे लोगों को चिना जित्वाइए जो आपको समझ सकता है आपके वेदनाओं को शब्द दे सकता है ऐसे मत करो कि जो आपको वेदना देगा आज आपके पेरों में पड़ता है बाद में आप उसके चरण धूंडते हुए जाते हो यह कुन सा, क्या है यह, सांसत क्या होता है एक खासदार या आमदार क्या होता है यह इनके आउकात क्या है इनके आउकात आप लोग हो आप हो तो वो है आप नहीं हो तो यह डिपोजिट भी अपना 25 रुपे दिया हुआ मांग नहीं सकते वापस वो भी खोना पड़ेगा इनको इतनी ताकत आप में है लेकिन प्रॉब्लेम यहीं है कि हम अपनी ताकत नहीं पहुशते जब जाते हैं तो नहीं वो मेरे जाती का है नहीं तो आपला है तो दूसरा चाहे कोणी आपला दूसरा नस्तू मानूस वोडखेला पाईजे किसी इनसान को भेजो जिसमें इनसानियत हो ऐसी इंसान को भेजो जो आपको जानता हूँ प्रधान मंत्री जी कहते थे मुझे भी विश्वास था कि ये आदमी आया चलो ठीक है, विचार धरा अलग है कटरता है, सब कुछ है लेकिन प्रामानिक है दाग नहीं है ब्रहटाचार की तो लड़ाई लड़ेगा कॉंग्रेस या विपक्ष का ब्रहटाचारियों को निप्टाता है, बहुत बड़ी है इस बार तुम सारे विपक्ष को निप्टाओ विपक्ष सत्ता में आने के बाद तुम को निप्टाएगा देश साफ होगा जो लोग जेल में जा रहे थे मुझे उनके बारे में कोई प्रेम नहीं था इतना खाया कि अजिर न हो गया भी खाने का भी एक तसलिका होता है आप इतना खाते हो कि तीन दिन तक बास आती है मुझे कि क्या खाया आपने तो जो इतना खाएगा अजिल न होगा वो तो जेल जाएगा उसमें कोई बुरी बात नहीं लेकिन ये कौन सा ब्रहटाचार की लड़ाई है कि पहले हसन मुश्रिफ के हाँ इड़ी भेजो उसका ब्रहटाचार बाहर निकालो उनके खिलाप वाले सब कहते कि बहुत दिनों से खा रहा था हमको मालूम है बहुत ब्रहटाचारी है उनके साथ वाले कहते कि साब ने आके लें धुड़ी खाया कई उने खाया था हमारे का फिर वो देश प्रेमी हो जाते हैं वो भेजटाचार से उनका कोई तालूकात नहीं है तीन दिन पहले सत्रहजार करोड का गोटाला को आपरेटिव घोटाला और यह तमाम चीज़ उज़ा कर करने के तीन दिन बाद अजित पवार उपर मुख्यमंत्री बनते हैं सर पे ह अलग लग निकालना है और सारे भ्रस्ट इकट्टा हो गए कि उन्होंने आपने पार्टी मिला के एक भ्रस्ट नेताओं का प्रकोष्ट खड़ा कर दिया है और वो लोग सत्ता में हैं मुझे बीजेपी आलों पे दया आती है जो वीचारे दरियां उठाते हैं तब भी दर महरास्ट्र में सबसे दया का पातर कोई है तो कि इड़ी है बीचारा क्या-क्या बात नहीं करता था क्या-क्या डॉकुमेंट नहीं लाता था अचोक वानकले बता लाओ तुमको मैं यह दर्डा जेल जाएगा नाराएन राणिये जल जाएगा मैंने भी बुला अब दादा तो मैंने पूछा मैं तो कुछ और तुम याँ टीवी पे बारबर मत बोलो यार किरीट समया किया क्या करें अजीद पवार का स्वागत किया हमिश्या अजीन है और बोला कि दादा आप पहले क्यों नहीं आए तो अब उस भाषन का विश्टलेशन में दिल ने में बढ़ा था तो कई लोग मुझे सब अकबारवाले सब पूछते कि भी महारास्टर का अशोक वांकरे उच्छे क्या कहना क्या चाहते होंगे अमिश्चा जी कल तक गाली दे रहे थे जेल चौदा सो क्रोड की प्रापरटी जब तो हो गई भाई बहन सब एक लाइन पर लगा दिये थे फिर मैंने बोला नहीं है उन्होंने इसलिए कहा था क्योंकि गुजरात में मध्यपुरा बैंक का गोटा ला हुआ वो गोटा ला था सोला सो क्रोड रूपे उस बैंक के डारेक्टर थे अमिश्चा अमिश्चा को यह inferior complex हो गया कि मैं सोला सो यह सत्तर हजार तो वो बोलने कहें कि दादा पहले क्यों नहीं आए यार नोड़ बंदी के पहले आते तो मैं भी एक लाग तक कर देता सत्तर तुमारे बाकी सोला मेरे मैंने बहले फैकल्टी ढूनते हैं 65 साथ तक जिन्दों ने भरष्टाचार किया वो फैकल्टी दी हमको सिखाने आए तो हम उससे भी ब्राड़ा भरष्टाचार करेंगे यह जोक लगता है सुनने के लिए लेकिन यह वस्तुस्तिती अपने जीवन की आज हम हस के टाल देत हैं लेकिन यह चीज़े हमारे सर पे है आज जब इलेक्टराल बॉंड की बात हुई मैं खासकर इलेक्टराल बॉंड के हमेशा बात करता हूँ क्योंकि वो ऐसा एक डग न सकते है उस इलेक्टराल बॉंड के नाम पे पुरे देश में भ्रह्टाचार का एक माहूल बन एक अद बार रहूल गांधी बोलते और वो भी चुप हो जाते इसका कारण इसका कारण एक कहानी बताता हूँ मैं आपको मेरे मित्र थे अभिलाश खांडेकर स्पोर्ट से लिटर थे और इंदोर में और महाराजा सिंध्या से बड़े अच्छे संबन थे उनके क्योंकि व मारेमेंट मेंडी फिप जारी हो गया था तो महराज ने फोन करके बोला कि अभिलाश बेरी सउरी बट वरी नेक्सड दे आविल कम तो दूसरे दिन ही शादी के महराज अभिलाश के घठ आ एक बीलारा जै किया महाराजане और महराज आ रहे है मैं क्या थे त्यमा भी आ जा का फोन है कि साब एक हाई सोसाइटिक गर्ल का रैकेट पकड़ा गया और उसमें कई बड़े-बड़े नेता और अधिकारी बिरोक्रेट्स हैं हंगामा मचेगा देश में बतलब सेकेर्टरी लेवल के लोग है कुछ कैबिलेट मिनिस्टर है बोला मैं भी खबर सुनके राद भर क्या कौन-कौन हो सकता है सुबह उठा में अग बार तीन-तीन बार देख रहा हूँ एक लाइन नहीं आई से फिर मैंने पूछा बोले उसको क्या यार गप मारता है उसने बोला बोले नहीं वो पुरी लिस्ट में दो संपादक भी थे यह भ्रहष्टाचार नहीं साथियों यह राजनितिक व्याभिचार है और मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब 2014 में नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई तो 14, 15, 16 में इन्होंने तै कर लिया कि भ्रहष्टाचार करना है बड़े पहिमाने पे वसुली भी करना है एक्स्टोर्शन भी करना है कमिशन भी खाना है सब कुछ करना है लेकिन ऐसा कुछ इसको कानूनी जामा पहनाओ लिगलाइज करो इसको फिर स्वर्गी अरुन जेटली जी के शातिर दिमाग ने पूरा प्लैनिंग किया और इलक्ट्रॉल बॉंड का जन्म हुआ जब इलक् प्रदान मंत्री बहुत जूड बोलते हैं जब इंट्रिव में बोले हिंदी वाले कि पहले इलक्ट्रॉल के बॉंड के पहले कोई सिस्टम ही नहीं था बहुत बढ़िया सिस्टम था सिस्टम यह था बीस हजार से ज्यादा किसे ने इदी चंदा दिया किसी कमपनी ने तो उस पार्टी को इलेक्शन कमिशन को बताना होगा किस ने मुझे चंदा दिया भीस हजार और जिसने दिया उसको अपने बैलन्स शिट में लिखना होगा कि मैंने इस पार्टी को चंदा दिया सब ट्रांस्पेरेंट था कोई छुपाई हुई बात नहीं थी उसके बाद वी कि जो कंपनी चंदा दियना चाहती है उस कंपनी का तीन साल लगातार प्रॉफिट में होना जरूरी है और तीन साल के प्रॉफिट के साड़े साथ टक का एवरेज आफ थ्री येर्स नेट प्रॉफिट सेवन एंड फिप्टी परसेंट ही आप चंदा दे सकते हो यह बड़ तो यह तो क्लाव साड़े साथ परसेंट आपको वो भी कानून उनने रद्ध कर दिया तातकालिन चुनावायोग ने तातकालिन आरबियाय के बोर्ड ने लगातार ग्रहम अंत यह लौ मिनिस्ट्री को लिखा कि यह चुनावी बॉंड गलत बात है उनको रद्धी की टोकर कॉन्फिडेंशिलिटी नहीं होगी तो कार्पिरेट सेक्टर पैसा कैसा देगा इसलिए कॉन्फिडेंशिलिटी है इसमें अब चुनावी बॉंड कोन खरीदता है यह सरी बैंक को पता पाल्टी को यह पता के मेरे पास किस ने दिया जिसने खरीदा जरूरी नहीं दे मैं खरीदूंगा आशोक वान खड़े यादो साब को दूंगा और यादो साब जाके बीजेपी में देंगे बीजेपी कहेगी यादो जी ने दिये अशो कवान करे ने यादो जी को दिये यादो जी के पास पैसा नहीं था मेरे पास पैसा दिया मेने लेके दिया इतना गड़बर जहला था इसमें जब सरोच नयाले में मामला गया दोजाल अठरा से मामला था अठरा से चोवीस तक सरो रॉब पीर पेरों नीचे जमीन खीचके इNA को लगा पहले यंचुनाओं के पहले नहीं आना चाहिए तो उन्होंने बालार चारं महने लगेंगे हमको धी फिर दूसरा डंडा पड़ा दूले लੌ सब तुरन्त आ गया हो भी अधुरा आगया अधुरा आने के बाद फिर डंडा पड़ा तो फिर आया और जिब सामने आया तो इतना घिनोना सत्य आया भारते जनता पार्टी का एक नगन चहिरा सामने आ गया कि इनसे ज्यादा व्य नितिक व्याभिचार कहता हूं, आप जिसने जीवन में पॉलिटिकल चंदा नहीं दिया, उसके घर में इंक्रम टैस्क रेड होती है, जिसके घर में इंक्रम टैस्क रेड होती है, वो जाता है अधिकारी करें तो कुछ बताओ क्या करना इसका तोड़ पानी, बोले बांड ख ठेका दिया किसी को, वो उस लाइक नहीं था, तीसरा नंबर है उसका, लेकिन उसको फिर ठेका मिल गया, बाकि दो को रिजेट किया, बोला अनुग्रह इतना मेरे पे किया, कितना पर्षेंट देना है, बोले एले ट्रॉल बांड दो, वो पैचान में नहीं आता, हाइट य करोड है, एक लाख करोड, साथ साल का घाटा, उन 33 कंपनियों ने 324 करोड रुपे इले ट्रॉल बांड में बीजेपी को दिये, बताइए, कुछ कंपनिया इसी है, कि जिनका टर्नोहर, 10 करोड का, प्राफिट, 20 लाग का, चंदा दिया, 80 करोड, कहां से दिया, कहां से पैसा आया, इडी कहां है, क्यूं नहीं जाती पूछने, कि 10 करोड के टर्नोहर वाली कंपनी, 80 करोड चंदा कैसा दे सकती है, फिर गवर्मेंट आफ इंडिया ने, 2018 में एक लिस्ट निका ली, NBFCs, Non-Banking Financial Companies, कंपनी की लिस्ट निकली, यह हवाला ट्रेडिंग कंपनी है, यह मनी लांडरिंग कंपनी है, जनता इससे दूर रहे, जनता निबखाया, देखो सरकार कितना ऐसा, चिन्नित करके बताती है, यह फ्रॉड इससे दूर रहे, जनता दूर हो गई, इन्होंने कंपनीों को नजदिक किया, जिनको यह फ्रॉड कर रहे थे, उनसे भी चंदा लिया, उसके बाद, हमारे यहां इसी कंपनिया थी, बड़े-बड़े सन फार्मा, सिपला, क्या नाम है, बड़े-बड़े, हजारो करोड का टर्नोर, एक-एक साल में, आठ हाट बार सैंपल फेर हो गए दवाईयों के, और दवाईया कोन सी, लाइफ सेविंग ड्रग, हार्ट राक आने पे लेता है, कीमो थेरू की थेरिपी की बाद लेता है, रेमडी रिसीवर, जैसे इंग्जेशन बनाता है, इन कंपनियों के सैंपल फेल हो गए, सब स्टैंडर्ड थे, कई लोग मरे होंगे वो दवाईया लेके, हम तो डॉक्टर को भगवान कहते हैं, वो लिख है, दवाई के दुकान पर पूछते हैं की असली है की नकली है, वो देता है, हम कितने विश्वास के साथ उसको लेके खाते हैं, और जब हो सब स्टैंडर्ड है, तो हो असर नहीं करता है, आदमी मर जाता है, ऐसे कई लोग मरे होंगे, इन के उपर तो मर्डर केस चनने चा ने जिसको पैसा दिया तो सब कुछ लॉट्री वाले के बारे में एक शब्द बोलने को तयार नहीं कॉंग्रेस भी क्योंकि उसने वही काम किया हो जो तिरा जो सिंद्या साब ने बताया था कि सब धंदे करो दो पतरकार को भी साथ में रखो तो कई छपता नहीं है तो उनने सत्ता पार्ट्ष को भी बहुत दबा के पैसा दिया और वीपक्ष को भी थोड़़दः देते गए हैं तो लॉट्री वाला जो सबसे भरस्ट है उसका नाम कोई पॉल्टिकल पार्टी लीती नहीं कॉंगरेस भी नहीं लिए हैं सबसे ज्यादा चंदा बीजेपी को जूस जो सत्ता में नहीं उनको कुछ नहीं मिला जो सत्ता में हैं उनको मिला इसका मतलब ये ठेके का आईवज में थे अतले मूर्ख इतने हैं कि ठेका देने के तीन मैने ठेका देने के बाद जब भी विंडो खुली तब पैसा दे दिया उनने अरे एकाद मैने का ग्याब देते एकाद साल का ग्याब देते तो पकड़े भी नहीं जाते सब को लग रहा था कि एक कोई कभी आएगा नहीं बहार और इसके बाद एक ऐसा घिनोना सत्य है जिसको मैं इसको व्याभिचार कहता हूँ अरे गिदर भी डेड़ बड़ी का मास नोशती हुए दो मिनिट सोचता होगा यह तो वो भी नहीं सोचता एक सवराष्टर वैसे भी पिछड़ा एरिया है गुजरात का सवराष्टर के कच जिल्ले के एक दलित परिवार ने दस करोड का चंदा दिया अब वो दलित परिवार दस करोड का चंदा कैसा दे गया है जब यह सब लिष्ट बाहर आई तो कोई पत्रकार पहुँचे जो चीज बाहर आई वह रोंगटे खड़े करने वाली थी वो दलित परिवार भूमी हिंध था सरकार ने उन्हें जमिन दी थी जब सरकार ने उन्हें जमिन दी बहुत पहले से जमिन पतलब सालों पहले पुराने जमाने की बात कर रहा हूं गुजरात में रूल है यदि सरपलज जमिन कहीं है तो लैंडलेस लेबर को देते हैं और उनको यह बोला गया था कि यह जमिन आप बेचोगे नहीं जब भी बेचोगे तो इसमें से जो पैसा आएगा बेचने से उसमें से 40 प्रतिशत फिर सरकार को वापच जाएगा क्यों ए शरकार ने दी भी जमीन है तो उस दलित के जमीन के आस-पास कुछ फैक्टरी लगना शुरू होई तो एक वेल्सपन ग्रूप है उसकी फैक्टरीय लगना शाड़ा हे उन्हें कहा कि यह जमिन हमको चाहिए तो वो कलेटर के पास क्योंकि जमीन का कीमत क्लेटर तै करते ह कलेक्टर के पास गये हैं, कलेक्टर ने कमिटी बिठाई और कहा कि ये जमीन की कीमत 72 करोड रुपे, सरी 76 करोड रुपे हैं, 76 करोड रुपे हैं, आप 76 करोड रुपे किसान को दे दीजिए, उसमें से 40% गवर्मेंट आप गुजरात को जाएगा, बाकि किसान को जाएगा, और जमीन आपकी, वेल्सबर ने हाथ उपर कर दिये, बहुत जादा है, और वो चले गए, किसान खेती करने लगा, वो रेट एक साल के लिए रहता है, एक साल के बाद लैप्स होता है, फिर जमीन खरीदो तो फिर से कमिटी बैठेगी, और जमीनों के भाव हमेशा बढ़त इस परिवार को बुला के बोला, अरे तुम मुर्ख हो, जमीन किस की ए, बोले हमारी, तुम्हारी कहां से हो गई, गुजा सरकार की है, बोले हम उन्हों ने दी थी हमको, बोले देखो अभी जो मिलता है ले लो, नहीं तो उसके बाद क्या होगा, सरकार जमीन वापस ले लि है बोले वो जो company दे रही ले लो उस company के लोगों को बुलाया 16 करोड में सवदा हुआ 76 करोड 16 करोड अभी खेल बाकी है 16 करोड उसको मिले 16 करोड मिलने के बाद जो गुजरात गोवर्यमन्ट का जाना था गया 30-40 परशंट बाकी पैसा इनके पास हो गया वेल्सपन का क्योंकि फैक्टरी नजदिक थी थी उनका बड़ा गेस्टाउस था वहाँ पीजेपी के दो नेता वेल्सपन के डिरेक्टर जनरल मैनेजर यह जो अधिकारी था जो लैंड इदर से उदर रेकॉर्ड करने वाला वो भी उस गैंग में शामिल था यह सब लोग वहाँ बैटते थे गेस्टाउस में दारू पीते थे पार्टी करते थे और इस दलित परिवार को साथ में इसके मुकिया मुझे जो बड़ा भाई था दलितों में सबसे बड़ा वो और उसके बैटे को बुला लेते थे अरे अब तुम वो नीचे बैटे अरे सोपाशेट पर बैठो तुम कलड़ोपती हो गए हो हमारे बराबर हो गए हैना बैंकों में 16 करोड़ रुपए है बला हाँ साब फिर अराम से हमारे साब दो तीन एक सप्ता में तीन बार पार्टी हुई उनको भी लगा कि हम कलड़ोपती हो गए अब ये डारेटर के साब बैठने लगे फिर एक दिन जिरे से खंदे पर हात रखके बोलते कि बड़ी कई बार चिंता होती है दोस्त तुमारे बारे में बोले क्या होगया भाई साब फिर कोट में लड़ो सूपरीम कोट तक लड़ना पढ़ता है बड़ा आमाउंट है बोले साट आठ साल में तुम जिट जाओगे और तुम्हें पैसा मिल जागा वापस लेकिन जब बैंक की अकॉंट बंद हो जाएगा तो फिर वकिल कहां से करोगे तो बोले साब यह तो बड़ा गजब बात बते है आपने मरने काम हो गया तो आप बताओ इसका क्या करना है बोले भारत सरकार ने एक नई योजना निकाली है उसमें पैसा लगाओ देड़ गुना हो जाता एक साल में बोले सरकों से बताओ बोले इलेक्ट्रोल बॉंड उस गरीब दलीद बापड़े को स्टेट बैंक आफ इंडिया ले गए उसने चेक साइन करके दिये उससे ग्यारा करोड के बॉंड खरीद वाया उसके हाथ में रिसिट मिली उससे लगा कि यह मिरा वो बॉंड का सर्टिपिकेट है जो मुझे इन्वेस्ट किया है उसने संभल के अपने घर में रखा कि मैंने 11 करोड रुपे Government of India के पास सेक्यूर दिये है स्टेट बैंक में डील हुई कोई इसी बाहर के नहीं सब लोग थे सरकारी लोग थे और इन्हों ने वो 11 करोड के बॉंड लेके BJP में जमा किये वेल्स्पन कंपनी अडानी की है जब यह बात सामने आई हो जब पत्रकार ने बोला कि अरे मुर्ख इंसान ये चंदा जहे एक पैसा नहीं मिलेगा तो पुलिस टेशन बैया कंप्लेंट करने पत्रकार और सब लोग साथ में देखके पुलिस ने कंप्लेंट तो लिख दी या फायर अभी तक नहीं गी बोले इंवेस्टिगेट करेंगे कहां से करेंगे भीया जैसा मैंने बोला ये पामीरियन कुत्ता वहां पे है हमारी सरकार पामीरियन कुत्ता बनके अड़ानी के दरबार में बैठी हुई है वो अपने मालिक को कहां से काटेगी और इतनी नईतिकता नहीं है अभी परसों की दिन प्रदान मंत्रियां आके बात करके गए चत्रपति शाओ जी का नाम लिया उन्होंने अधिकार नहीं है उनको नाम लेने का चत्रपति शाओ माराज का अपमानित करते हैं जब जब वो नाम लेते हैं चत्रपति शिवाजी चत्रपति शाओ जी का जोतिवा फुले का अपमानित करते हैं क्योंकि इन लोगों में हो सकता है समय का अनुसार कुछ गलत काम भी होए होंगे लेकिन ये भीचार नहीं किया उन्हें कि एक दलीद परिवार का उसके मेहनत का पैसा चंदा के रूप में अपने हाँ लुटवा लिया और ये पता होने के बाद भी दस करोर वापस करने की अभी तक इच्छा नहीं होती बीजिपी को क्योंकि बीजिपी में इनकमिंग है आउट गोइंग नहीं वो सिर्फ लेना जानते हैं देना नहीं आपसे मत लेते हैं आपको सिर्फ करजा देते हैं उत्पिड़ना देते हैं राम का नाम थमा देते हैं कोई मंदिर थमा देते हैं किसी की मजजिद गिनवा देते हैं आपके प्रश्ण उनके प्रश्ण नहीं है, क्योंकि उनका प्रश्ण सत्ता में लगातार बना रहना है, उनका प्रश्ण इस समाज को एक नए चाल में ढालना है, और एक कोलहपूर मैं बता रहा हूँ आपको, एक कोलहपूर महरास्ट्र में एक प्रयोक्षाला बन की उभर रहा है, एक ऐसे घिनोने हिंदुत्व की प्रयोक्षाला जिसमें सब लोग नफ्रत करेंगे इस कुलापूर को भगवान के लिए प्रयोक्षाला मत बनने दीजिए यह जो जाती है दंगले और दंगला और यह जो तमाम राइट्स की बाद जो कुलापूर में दिखाई देती है जाना जाता था कुलापूर पहलवान के लिए जाना जाता था कुलापूर कुलापूरी चप्पल के लिए जाना जाता था कुलापूर सफेद और तामड़ा रस्से के लिए जाना जाता था कोलापूर कोलापूर की भाषा एकेरी आलतका ग्यलतका उसके लिए और एक कोलापूर तो लए भारी था इस कोलापूर को भार मत बनने देना और एक कोलापूर भार बनते जा रहा है ये आपको कोलापूर के लोगों को देखना है कि किसी भी हालत में एक हिंदुत वकी घिनो माराज का नाम लेने से और उनके स्टैचू पे फूल अरपन करने से दाइत्व पुरा नहीं होगा ये दाइत्व है नहीं ये हमारा अपराद बोध है जो हम आप फूल अरपन करते हैं वो कहीं होंगे तो भी वो शापी देते होंगे कभी मन में कुछ सुखी नहीं होंगे बो यह जो मैं बार बार बोलता हूं कि आपको देखना है आपको उमीदवार देखना है आपको राजनितिक दल वो देखना है जो कम से कम आपके वेदनाओं की पूर्ति तो करें वेदनाओं को जाने तो सही माने आप परेशानी में है ना करें हल इसका लेकिन आप परेशानी में ये मानना भी एक दिलासा देता है लेकिन ये कोई कहे कि इस देश्ट में बेरोजगारी है ही नहीं वो तो जखम पे नमक लगाने जैसा है इस महरास्ट की राजनिती की बात करे तो इतनी घिनोनी राजनिती मैंने कभी नहीं देखी थी महरास्ट और दिल्ली का तक्त एक चोली दामन का साथ है दिल्ली का तक्त मराठो का नाम सुनने के बाद उनके रोंक्टे खड़े हो जाते है दिल्ली के तक्त के सामने महरास्ट ने कभी गर्दन नहीं चुकाई कहते है आजादी के बाद भी जब हिमाले जखमी हो गया था तो सहीहादरी उसके मदद के ले गया था यह वह माहराष्ट रहे मैं मानता हूँ शरत पवार ने पार्टी तोड़ी होगी लेकिन शरत पवार ने पार्टी तोड़ी इसलिए कि दिल्ली दर्बार को आखे दिखाने थी दिल्ली दर्बार के सामने पूछ ना हिलानी पड़े इसलिए शरत पावर ने पाटी तोड़ी शरत पावर को सवगने माफ जो दिल्ली दर्बार के सामने पूछ लाता हो दिल्ली दर्बार के सामने चरन चाटने जाता हो उसके कम से कम मेरा महाराश है तो कभी माफ नहीं करेगा इन्हें चत्रपदी शिवाजी महाराश का नाम लेने का अधिकार नहीं है जो चत्रपदी शिवाजी महाराश आगरे के किले में साक्षाथ शेहिशा को ललकार तेवे निकल गए थे बिना जान के परवा किये हो सकता था का वहीं वहीं उनका छिरचेद होता क्या उनको मालूम था उनको अरिश्ट करने वाले है एक साथ में अपना बेटा साथ में बस और कुछ नहीं पूरी पीड़ी खतम हो जाती लेकिन उन महाराष्टर के असमीता थी आज हम उनका नाम लेते हैं लेकिन क्या हमारे आग बूज गई है ऐसे नपुसक लोगों को पूछ लाने वाले नेताओं के सामने आज राष्टरवादी का और सीवसेना का उमिदवार अमिशात आय करेंगे घिन आती है अपने आपको सीवसेना और राष्टरवादी कहते हुए ये लोग इस शरम क्यों नहीं आती इनको हमिशात आय करेंगे कि छगन भुजबर लड़ेंगे नाशिक से तू कोन तू कोन अवकाद क्या कहां गुजरात चत्रपजी ने दो बार सूरत लूटी उसका बदला अब ले रहे हो और ये बदला लेनी कि तुम्हारी अवकाद भी नहीं थी इस महाराष्टर में ऐसा नेत्रत्व था ये हमारे करम फूड गये ग्रहन लग गया महाराष्टर को ये नपुसक पैदा हो गए और मुंबई में सत्ता में बैटे है इतनी इतनी अवकाद हो गई इनकी कि महाराष्टर के उद्योग लेके जाए महाराष्टर के बड़े-बड़े ओफिसे इसकल गुजरात जा रहे है क्या आने वाले समय में मुंबई हमाप्त हो जाएगी आर्थिक राजधानी मुंबई का स्टेटस था पूरे विश्व में क्या वो गुजरात के ट्वाइ सिटीज को चला जाएगा और ये सब हम जानते हैं पहचानते हैं, समझते हैं हम चुप क्यों है क्यों हम में आग नहीं लगती क्यों हम भगत सिंग हमेशा पड़ोस के घर में पैदा करवाते हैं कभी अपने भी घर में होने दीजिए हमने और आपने उम्र जी ली है याद रखेगा आने वाली पिड़ी श्राद के दिन अपने कोग खाना नहीं किलाएगी अपने नाम के ठाली नहीं निकालेगी जूते से फोटो को पीटेगी यह ऐसी सरकार है तुमने इस देश को दी है तुमारे समय जिसका खामी आजाद भी हम भुगत रहे है 2023 में नरेंदर मुदी के सरकार ने 50 साल के बांड लिये है 2023 में जो सरकार आईगी उसको यह करज चुकाना होगा तब उस सर पे हाथ रखेगा कि 50 साल पैसे कैसे कैसे लोग थे जो इतना करजा छोड़के गए यह मामला आपके भुष्चे के पिड़ी का है हमने जिंदगी जी ली इसलिए चुप मत रही है भविष्चे को कुछ तो देना चाहिए यदि मैं आज पत्रकारिता के साथ साथ भी यह काम कर रहा हूँ तो क्यों कर रहा हूँ हनुमान चालीसा हनुमान चालीसा करते हैं न हनुमान चालीसा क्या है हनुमान चालीसा के माइने क्या है हनुमान चालीसा वो पाठ है वो इसलिए नहीं पढ़ा जाता था कि हनुमान जी को खुश करे हनुमान चालीसा हनुमान जी को इसलिए पढ़ा उनके सामने गाई जाती है कि हनुमान जी को अपने शक्ती का एहसास हो हनुमान जी शक्तिशाली थे लेकिन उनको एक श्राब था कि उस शक्ति भूल जाते थे तो उस हनुमान को बार बार हनुमान जी को बताने के लिए तू कितना शक्तिशाली है ये बताने के लिए हनुमान चाली साम पड़ते है हनुमान चालीस का सही कि एक शब्द देखिए तो आपको हनुमान जी की महिमा मंदन करने के लिए कि तू क्या है ये बताने के लिए करते हैं आज जो मैं बोल रहा हूँ ये हनुमान चालीसा गा रहा हूँ और मेरा हनुमान मेरे सामने बैठा हुआ है यदि हनुमान इस हनुमान चालीसा भी नहीं जगेगा तो फिर रावन का राज्या आएगा और उस समय सीता का हरण हो गया था लोकतंत्र का हरण होगा इसलिए जनजागरण मैं मोदी के खिलाफ नहीं हूँ हमिश्या के खिलाफ नहीं हूँ कोई मेरा जाती दुश्मनी किसी से नहीं है ना भाजपा से है ना कॉंग्रेस से है राहूल गांधी को एक एप्रिल के दिन जब मुलाकात हुई तब भी मैंने उनको कहा कि मैंने कहा कि बीजेपी तकलिफ देती ही बात नहीं है कि जब आप सरकार में थे तो आपने भी तकलिफ दी हमको क्योंकि तब सवाल हम भी पूछ रहे थे पत्रकारिता में आए तो तकलिफ तो होगी जब ओखली में सर दिया तो फिर क्या देखना उपर से क्या गिर रहा है लेकिन जब देश संकट में होगा तो रस्ते पे निकलना होगा लुहियाजी ने कहा था कि जब सरके सुनी हो जाती है तो संसद आवारा हो जाती है मेरी संसद आवारा ही नहीं हुई पागल सांड बन चुकी है समाच को रोंद रही है लगातार सम्विधान को रोद रही है और इस लोकतंतर को अपने सीध पे लेके दूर दूर तक फेक गे उसके चीतड़े उड़ा रही है अब भी सडके सुनी रहेगी क्या सडके आबाद करनी होगी सडकों पे उतरना होगा एक बार फिर से संगर्ष करना होगा और वो संगर्ष लोकतंतर बचाने के लिए है ना किसी राजनितिक दल के लिए लोकतंतर बचाने के लिए है सम्विधान बचाने के लिए है हमारे यां हमने वो भी सरकारी देखी कि चरण सिंखी की जिन्हों ने कभी हाउस फेस ही नहीं किया लेकिन उन्होंने भी गिनोने काम नहीं किये जो वर्तमान में हो रहे हैं कभी किसी सरकार ने हिंदु-मुसल्मान करने का प्रयाज नहीं किया क्या दो साधू महारास्टर में मारे जाते हैं तो महारास्टर के सरका इतनी घिनोनी हो गई कि उद्धव ठाकरे ने मरवाए सुनिया गांधी को खुश करने के लिए और उसके बाद 120 साधुओं की हत्या होती है उत्रपदेश में 120 साधुओं की हत्या लिस्ट है मेरे पास मैंने एक प्रोग्राम करके पुरी लिस्ट सुनवाई है योगी आदितिनात इसके लिए दोशी नहीं है आप व्याभिचार करो तो भी सधाचार और दुसरा सधाचार करे के तो भी वाभिचार यह बदलती हुई परिभाशा है यह हम सब के लिए बड़ा खत्रा है इसी खत्रे को आगा करने के लिए बार बार आपके बीच में आना हुँँगा फाइस्टार में रहुँगा मुझे भी कोई तकलीब नहीं है लेकिन फिर मेरा दाईत्व क्या है यह जन्म मैंने सिर्फ भोग भोगने के लिए है तो वो तो पिर कुछ भी काम करके करेंगे पत्रकारिता जैसे पवित्र पेशे में आना नहीं चाहिए और यह उसके पवित्र रता को निभाने के लिए जो करना होगा हो करना पड़ेगा यदि हमारे लिए उन्होंने अगबार बंद कर दिये टेलिविजन बंद कर दिये तो सोशल मेडिया हो गया किसी ने मुझे कहा कि सोशल मेडिया बंद हो जाएगा तो आप क्या करोगे मैंने बोल बस टेशन पर जाओंगा जो बस भरी होई मिलेगी उस पर चड़ूँगा और जैसे लोग बच्च में सामान बेशते हैं वैसे मैं लोगों को बोलूँगा यह भाई सब्सक्राइब बहें जी बच्चे को समालो जाओंगा दो मिनिट दो मिनिट मैं आशोक वान कड़े कल अप होने नहीं दूँगा यह प्रण मैंने लिया है क्योंकि मेरा दाइत तो बनता है कि मरने के पहले इस देश को कुछ दे के जाओं कुछे बिल्ली भी जन्म लेते हैं आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है मैं यह नहीं कह रहा हूं कि आप भी उटके माइक लेके निकल लो लेकिन जो विचार आपने सुने यदि आपको लगा कि मैंने सही बोला यदि आपको लगा कि मैंने ठीक कहा यदि आपको लगा कि मेरे विचारों में कोई तथ है तो बस एक काम करिए इस विचारों को जिंदा रखिए आपके कोई मित्र हो उनसे बोलिए यह जो ट्रोल कि मोधी को जाने का तुम्हें क्या प्रॉब्लम है यार मोधी के आने से क्या प्रॉब्लम और जाने का प्रॉब्लम क्या है मैं जाएगा मोधी तो लोक तंत्र रहेगा जाएगा मोधी तो समीधान रहेगा जाएगा मोधी तो लाइन और रहेगा जाएगा मोधी तो इस देश में गाव है उस गाव में एक मजजित है उस गाव में दिवाली के दिन दिवाली के नमाज पड़ी जाती है मेरे यहां कई मुश्लिम बंदू आये होंगे कोई बताने को तयार नहीं कि दिवाली को कोई नमाज होती नहीं तो नहीं कहीं नहीं होती मैं वहां होती है चार मेरा गाउं मजजिद भी कट्टा होता है तो वो पांच परिवार वहां नमाज पढ़ते उसको दिवाली की नमाज करते हैं और उनके नमाज के बाद फिर मिठाई या बटनी चालू हो जाती है और फिर भटा के फूटने होता है ये है मेरा हिंदुस्तान राम नमी के दिन जब राम के रफ्यात्रा निकलती है तो उसमें राम और लक्षमन बनने वाले दो मुसल्मान लड़के होते हैं ये है मेरा हिंदुस्तान इनके कहने से नहीं होगा मेरा हिंदुत्व इनके बाप का नहीं है राम इनके बाप का नहीं है शिव इनके बाप के नहीं है वो मेरे भी उतने है जितने इनके है और मैं मेरे हिसाब से उनको मानूंगा मैं मेरे शंकराचारे को मानता हूँ मेरी परंपराओं को मानता हूँ ना आप शंकराचारे को मानते हो ना परंपराओं को मानते हो आप सिरिफ अपने आप को मानते हो आपको अधुरे मंदिर में राम लला को इसलिए बिठाना था क्योंकि चुनाव में उसको बताना था लेकिन इस देश की जनता इतनी अब स्मार्ट हो चुकी है कि राम लला भी काम नहीं आ रहे है जैसा करनाटक में बजरंग बली ने गदा घुमा के दिया वैसा राम ने भी इनका राम नाम सत्य करना शुरू कर दिया अजब बोकलाच जादा हुई है तो फिर आदमी सैयम छोड़ देता है और अज सैयम ही बात करने लगता है तो वर्तमान में हमारे प्रधान मंत्र जी जो भी भाशन दे रहे हैं चुनाव में उन्हें माफ कीजिएगा वो मानसिक संतुरन खो चुके है दिखती हुई हार को और जाती हुई सत्ता को वो सहन नहीं कर रहे है सत्ता तो आती जाती है उनके ही पित्र पुरूश अटल जी ने कही थी सत्ता आएगी सत्ता जाएगी सरकार आएगी सरकार जाएगी लेकिन गरत तरीके से सरकार बनाने के लिए मैं चिम्टे से भी नहीं चिऊँगा, यह बोलने वाले अटल जी भी इन्हें के पुरोधाथ है अटल जी के फोटो पे माला चढ़ा के अटल जी के प्रती आस्ता नहीं होती राम को जीना हो राम की प्रण्थना करना हो राम की पूझा करनी हो, तो मंदिर میں से बड़ा, आप से बड़ा कोई भक्त नहीं होगा राम का, उसके लिए आयुद्य जाने की जरुत नहीं, मैं भी आयुद्य नहीं जाया, और मैं आयुद्य गया तो भाशन दे के आ गया, मुझे मंदिर जाने की जरुत नहीं पड़ी, जिनके भगवान मंदिर में रहते हैं, हाँ मेरी आस्ता है मैं मंदिर भी जाता हूँ लेकिन मातर इसले नहीं जाता हूँ कि मुझे भरा करना हूँ हम में से कितने लोग भगवान को धन्यवाद देते हैं कि उसने अच्छा दिन दिया और दुसरा दिन भी अच्छा दे हम भगवान को मांगते रहते हैं भगवान प आगे बाले पिडी को अच्छी सरकारी दे सकते हैं, तो ए निरंतर चरने वाली प्रक्रिया है, आज मैं हूं मेरे जगा कोन ऐएगा, कल आप भूंगे आपके जगा कोई और आएगा, आज मोदी जी है मोदी जी के जगा और आएंगे, कुछ अच्छे भी आएंगे कुछ बुरे भी आएंगे जब जब इस देश में संक्रमन हुआ है जब जब इस देश को ग्रहन लगा है तब तक इस देश की जनता ने उठी के उसका जवाब दिया है मैं बार बार कहता हूं कि ये देश अध्धंगा हो था इस देश भुकमरी के कागार पे हुआ इस देश के लोग परेशान है समस्याओं से जूज रहे है लेकिन मुर्ख नहीं समय आने पे यही लोग ताकत से आईना दिखाते है कितना भी शक्तिशाली था इंदिराजी बहुत शक्तिशाली थी पड़ी लिखे थी और इस जन्ता ने उनको आईना दिखा दिया कमरेट साहब है लोग जेल में थे जन्ता ने चुनाव लड़ा आज भी समय है पुरे देश घुम रहा हूं जन्ता चुनाव लड़ते हुए दिखाई दे रही है और इसका जवाब जन्ता देगी अब नेताओं की जरुष्ट नहीं विपक्ष की जरुष्ट नहीं विपक्ष को कोई पूछता भी नहीं जन्ता जवाब देगी और जन्ता बताएगी कि तुमरे आवकाद क्या है बहुत ज़्यादा सर पे चड़ा लिया अब उतारने का समया गया है इसलिए जन्ता जनारदन में यह आपकी विश्वास है तो जगाई है बस डर को निकाल लीजिए कोई कहता यह वियम का डर है वियम का डर है वियम वो मशीन सेट कर देगी पूछ नहीं होगा वियम का इवियम एक बार रिप्लेस हुई इवियम एक बार मिस्यूज हुई दोनों बार पकड़े गए उसके बाद करनाटक पे कुछ नहीं कर पाए तेलंगा ना में कुछ नहीं कर पाए लोग कहते हैं मध्यपरदेश चतिसगर राजस्थान मध्यपरदेश चतिसगर राजस्थान तब भी मैं कहता था और आज भी मैं कहता हूँ और अपने responsibility से कहता हूँ और ये बात मैंने राहूल गांधी के सामने भी कही है और उन तमाम मुख्य मंत्रियों के सामने भी कही है राजस्तान, मद्यपदेश और 36 गड़ तीनों मुख्य मंत्री अडानी के पेरोल पे थे, बिक चुके थे, इनोंने अपनी सरकारे बेच दी, ये सत्य पूरी पार्टी जानती है, इसलिए इन तीनों मुख्य मंत्रियों के खिलाप, जो कैसे चल रहे थे, आज कहीं आवाज न मुक्ति पाली, वैसे उन तीनों मुख्य मंत्रियों ने इडी सी मुक्ति पाली, और एक तू बीजेपी में जाते जाते रहे बिचारे, दर्वाजे नहीं खुला टाइम पे, तो वापस आना पड़ा, कमन नाजी को, तो EVM का खेल से डरो मत, बस, और EVM का खेल भी हो रहाग तो अपना खेल इतना बड़ा होना चाहिए, कि EVM से भी जादा, एक भीतरीन कवीता सामने आई, और मैं सोचता हूँ कि मैं आपके साथ शेयर करूँ, अब यभी किसी ने मुझे भीजी है, दोरे इलेक्शन में कहा कोई इनसान नजर आता है, मैंने कहा ना, कॉलापुर को प्रयोक्षा ला मत बनने दियेगा, इसलिए एक लाप रुवासियों के लिए बहुत जरूरी है, दौर इलेक्शन में कहा कोई इनसान नजर आता है, कोई हिंदू, कोई दलित, कोई मुसल्मान नजर आता है, बीट जाता है जब इलाकों से इलेक्शन का दौर, तब हर इनस कुछ तो खासियत है इस प्रजातंत्र में कुछ तो बात है इस करामती मंत्र में कुछ तो खासियत है इस प्रजातंत्र में, कुछ तो बात है इस करामती मंत्र में, ओट देता हूँ फकीर को कमबक शहनशाँ बन जाता है, और हम हर बात वही के वही गरीब रह जाते हैं। रह जाते हैं हम हर बार उंगलियों रंगाने के लिए नए फकीरों को फिर शहनशाँ बनाने के लिए। त्याला रस्त्याव राने से काम अपलब। त्यामनों कुटली राज नितिक दलो तो, मैंने कहा ना कि इंद्रा गांधी तो पड़ी लिखी थी, यह अनपढ़ है, उससे ज्यादा डेंजर है, लेकिन मैं अलाबाद के एरपोर्ट में था, तो मुझे एक बहुत पुराने स समाजवादी मिल गए, दादा, वो बिलकुल काठी टेकते हुए मेरे पास आए, गलत बयानी करते हो अशुक्त, मैं लेकिन क्या हुआ दादा, अनपढ मत कहा करो, मैंने वोला क्यूं, वोले इस देश में कई अनपढ थी, जिन्नोंने जेंडे गार दिये, हमारे सांगली के वसंद दादा पाटिल अनपढ थे, लेकिन बहतरीन मुख्यमंत्री थे, धिरुभाई अंबानी अनपढ थे, मैट्रिक पास थे, लेकिन इतना बड़ा सामराज्य खड़ा कर दिया, बले अनपढ होना बुरी बात नहीं बेटा, कूपढ होना बरी बात है, एक नया शब्द को बोलता है कि तू तो अनपढ है ही, और जो पढ़ा लिका है, उसको भी अनपढ साबित करने की सबाइस करता है, क्योंकि ये कूपढ ढ़ा लिका होता है, ये कूपढ आदमी ही है, जो नाली पे मटका रखके गया जलाता है, ये कूपढ आदमी ही है, जो चार सदियों के स होंगे तो उसके छुप के जाना, रडार पे नहीं आओगे, ये भगवान, और वो बाद भी ऐसी हुई, क्या होता है कई बार सीरियल ज्यादा देखने से, अमर प्रदान मंत्री देखो, प्रदान मंत्री की प्राब्लेम नहीं है, वो कूपड है, तो प्राब्लेम है कि वो सी रोल में समझ रहे हैं, तो जब एर स्ट्राइक हो गया, तो उन्होंने खुद कहानी सुनाई है, बोले जिए एर स्ट्राइक हो गया, तो उनको मिलने एर फोर्स के पाइलट आ गए, बिल्कुल इमेजिन करो, पाइलट पूरा अपना हेलमेट वगरा लेके आए, प्रदान म बादल है, अरे यही तो समय है, बादल उसे छुप के जाओगे तो डार पे नहीं आओगे, मैं सैनी स्कूल का हूँ, मेरे बहुत सारे दोस्त एंडिये में हैं, हमारी में सब जानते हैं, तो कुछ लोगों को वहले जो एर फोर्स पे जो जिन्नोंने स्ट्राइक किया था, उसके पाइलट को पूछा था मैंने, उसने कहा, आचोक जी, चार अलग-अलग एर बेस से फ्राइट उड़ी थी, किसी को मालूम नहीं था कि किस बेस से कुन उड़ रहा है, हवा में जाने के बाद हमको यह मालूम नहीं था कि टार्गेट क्या है, जब चारो जगा के प्ल और यह बाबा सारे दुनिया को बताता है कि वो चरन चुन आए थे, और देश सुंदरा टाली बजा रहा है, नाले पर रखता है, लोग टाली बजाते है, आरे वो उपर है, आप तो नहीं हो, आप क्यो टाली बजाते हो, आप क्यो महान कहते हो, बोले प्रदान मतिजी ने बचा दिया, वो बाद लोग के भूल दिया बराबर, तब ही बोले यह स्ट्राइक करके आगए, मुदी जी बहुत मान है, तो सवाल ये है कि कूपड अनपड और पढ़ा लिखा इसमें फरक जानी है, कूपड बहुत रिस्की होता है, इसके लिए यह लड़ाई है, व्यक् जुका का कुछ A-B request है कि किसी को कुछ सवाल ये पूछने हो तो जवाब भी मैं दे सकता हूँ, ऐसा नहीं भाग के जाऊँगा, क्योंकि मैं हमेशा सवाल पूछता हूँ तो लोगों को लगता है सवाल पूछने का आदी है, बोलने का आदी है, यह जवाब नहीं देगा, और हमेशा लोग भाषन के हिंड में कहते हैं कि जय महराष्ट्र, जय भारत, जय हिंद, यह मैंने नेताओं के लिए छोड़ा है, तो मैं यहीं कहूँगा, आज के परिपेक्ष में जो चीज हमें चाहिए, और मैं आशा करता हूँ, कि एक कुछ लोग जो यहाँ आए नहीं उनके कान पे भी आवाज जाए, यह नारा मेरे साथ आप लगाओगे तो मुझे अच्छा लगेगा, जै समीधान, जै समीधान, जै लोग तंत्र, धन्यवाद, नहीं नहीं हो तो मीडिया के बारे में मैं खोदी कह रहा हूँ कि हम भिक चुके हैं, क्योंकि मीडिया अभी पहले मीडिया पे बोल रहा हूँ क्योंकि मीडिया का हूँ, मीडिया पहले जब हम देश आजाद हो रहा था तब हमारे यहां के अकबार एक मिशन के लिए लड़ रहे थे, बाद में अकबार एक उद्योग हो गए, चैनल एक उद्योग हो गए, और हमारे यहां के इतनी भ मौल खड़े कर दिये, ये कर दिया, वो कर दिया कई दोड़ी एक्ष्ट्रा जमिन ले ली तो उस पे भी सरकार ने अबजेक्शन नहीं उठाया मोधी जी ने कुछ नहीं किया ये तमाम अकबार मालिकों के कच्छे चिठे निकाले और उनको बिठा के बोल दिया इसी वज़े से सरकार की बात होने लगी अब कुछ लोग जरूर से ज़्यादा बोलते है मुझे मालिक ने का छोड़ा बोल तो ये ज़्यादा ही बोलता है ये अपनी लॉयल्टी दिखाने का प्रयास करता है तो मैंने कहा कि यूट्यूब चालो हो गए हमारी यूट्यूब में भी कुछ लोग घुज गए है अब कोई किसी को रोक तो नहीं सकता लेकिन सच्चा ही क्या है ये आपको जब सामने आती है तो फिर वो आप आप खुद समझ सकते कि आप क्या महसुस करते है और सामने वाला क्या बोल रहा है रही नाई पालिका की बात नाई पालिका सर्वोचे नाईले की हम बात करे तो सर्वोचे नाईले में कई जजे से सर्वोचे नाईले के मुख्य नाइधिश उसे रोस्टर आप दो मास्टर कहते है वो मुख्य नाय दिश होने के नाते कोई उनको विशेश अधिकार नहीं है वो बाकी जजेश के समान ही है सिरिफ ड्यूटी जो लगाते है अलग-अलग बेंचेश का जो रोष्टर लगता है वो वो लगवाते हैं इसके लिए उनको master of the roaster कहते है अब मुख्य नाय दिश भले ही अच्छे हो लेकिन 25 नाय दिशों में यह दिश चार संगी हो गए तो आप क्या कर सकते हैं ऐसा तो नहीं कर सकते कि उनके पास कोई case ही नहीं जाए कुछ तो cases जाएंगे और जब cases ordinary way में जाते हैं क्योंकि एक judge ने कुछ cases अपने हाथ से लगाने का प्रयास किया तो छे judges ने उसके खिला press conference ली थी वो भी बात आपको याद होगी इसलिए जनरली जो case अपने पास है उसका वो खेल करते हैं या बात करते हैं कुछ benches घोशिद benches है कि जिससे हमें पहले सी पता पढ़ता है कि इसमें क्या नतीज आएगा बिलकुल पता पढ़ता है वीवी पैट का जब case था तो हमने वही कहा मैंने बला यह सब बोलना हो गया दूसरी बात मेडिया का रोच का reporting जिससे साब से court का हो रहा है को जजेज भी थोड़े नेता बन गए है वो भी case के समय ऐसे इसी टिपणिया करते हैं कि headline लेते हैं हम भी program करते हैं कि आज फिर नाय पालिका में आज जगी फिर से आज चंद्रचूड ने ये कर दिया वो कर दिया और जब judgment आता है तो एकदम उल्टा होता है तो टिपणिया अलग operative judgment क्या कहता है तो इसी लिए मै हमेशा कहता हूँ कि आप महिमा मंदतनत हो जाओ पहले operative judgment आने दो ये कब you turn लेंगे समझ मिनिया तो न्याय पालिका में सभी type के लोग मिलेंगे क्योंकि हर समय सरकारे बदलती है तो अपने अपने लोग घुसेडने का प्रयास करते है जो अंदर गए उनका जमीर जागा तो ठीक है नई जागा तो फिर जमीन मरा हुआ रहता है इसमें न्याय पालिका की हत्य होती है लेकिन फिर भी बायन लार्ज फिर भी बायन लार्ज बाकी जो स्तंब है डेमक्रासी के लोकतंत्र के उसमें जितना किड़ा लगा है उससे कम deterioration फिर भी जुड़ी शिरिय में ह इसमें मानता हूं फिर भी आज है कुछ आशा के किरण लो दिती है बाकी विधाई का हो या बिरोक्रेसी हो वहां तो बस समाप्त हो गया और चौता स्तंब जो हम अपने आपको जबरन कहते है वो तो है ही नहीं पहले था भी नहीं और अब तो बिलकुल ही खोकला हो गया है मैंने प्रकाज जी को कहा आप क्या चाहते हो बोले मैं भाजवपा को हटाना चाहता हूं मैंने फिर भाजवपा को हटाना चाहते हो तो ये इतनी बड़ी सेना निकली है तो उसमें जितना योगदान देना है योगदान दो फिर उसमें मुझे क्या मिलेगा ये कहां से आ ग महारत का जो किस्सा है। महा भारत में हम सब कहते हैं कि पाच गाओं तौं मांगे थ瞌र्व पाच गाओं भी नहीं दियें। हम कवरों को कितना बदनाम करते है। लेकिन स्वीकृष्णने वौ पाच गाओं मांगे थे। उसके बाद उस राज्य में कुछ बच्टा ही नहीं था तो दुर्यदन बोला तुने मांगा यह मांग पर हमारे पाल बचे का क्या है जो सांगली मांग लिया सेना ने और कॉंग्रेस को जो तकलीप हो रही ही वैसे हुआ तो यह पहले बोलते हैं कि हमको 12 सीट चाहिए फिर 5 सीट पे आएंगे और 5 सीट पे आएंगे कि वो सीट मांगें जो कोई दे नहीं सकता फिर आलग होंगे कि अपमान हुआ हम अपनी ताकत दिखा देंगे और उस ताकत दिखाने में बी जेपी को जित्वाते हैं ओएसी और ये दोनू इसमें पैसे का खेल भी होता है सब कुछ होता है ये सब हम जानते हैं लेकिन जिसको जो करना है यदि आज मुझे तो नहीं कोई बोलता मुझे तो मैं कॉंग्रेस को भी गाली देता हूँ कौन पॉलिटिकल पार्टी हमारे जैसे पत्रकार को हमारी भी कहानी बड़ी अलग है यदि आपके पास समय है तो एक छोटी कहानी और बताता हूँ एक बहुत करोड़ पती आदमी था बहुत बड़ा एक्सपोर्टर था खुब पैसा कमाया तो एक पचास लाग का कुत्ता खरीत के लाया आस्ट्रिलिया से अब बहुत कुत्ते को प्यार करता था और कुत्ता अपने बिल्कुल घर के अंदर उसके लिए अलग से गार यह तुम्हे कुछ नहीं आता है वो सारे वेट को ट्राय किया फिर दिल्ली में सबसे बड़ा वेटरनेरी होस्पिटल राष्टरपती भावन का है क्योंकि उनके गोडों का दल है इतना बड़ा वहां लेके गया उन्होंने कहा कि जो डिसीज है यह बराबर पकड़ा है लेकिन अपॉइन्मेंट लेके दो तो उसको अपॉइन्मेंट लेकी दिया तो यह चार्टर से कुट्टे को लेके गया ताज होटेल में स्पेशल परमिशन से कुट्टे को कमरे में लेके गया उस डॉक्टर के कुछ दसक हजार डॉलर का फीज जमा किया वो डॉक्टर है इसके कम सामहिम, आपको हमने इसले दिखाया कि आप इस पर रिसेर्च करर रहे। बोले उसमें भी गलती नहीं, मैं रिसेर्च कर रहा हूं, लेकिन मुझे अभी तक कई ब्रेक नहीं मिला तो मैं रिसर्च जिदी ब्रेक मिलेगा तब तक मैं आऊंगा इलाज लेके लेकिए लेकिन तब तक ये बचेगा किनी मुझे पता नहीं प्रेटु दे गॉड़, हैव फेट इन गॉड़, ऐसा बोलती है कुट्टे को उड़ा है बेड़ से और नीचे पटक दिया तो डॉक्टर बहुत घुसे से चिलाया, बोला पागल आदमी हो, जिस कुट्टे के लिए चार्टर लेके आते हो, हजारो करोड रुपे लाग को खर्चा किया तुमने, और इतना तुमने ऐसा, तुमने नास्तिक आदमी हो, भगवान में विश्वास ने करते हो, बोला साब म अहीं होता है, कौ ऑज़्सार राजदीतिक दर्ण को तिकेट रहा को राजद दर्ण मदद करेगा ? मोलें को ने ने , करनाटक वान करै बहुत क्या स्चास कि खिलब बोलता है, करनाटक की सरकार को लेकिए, पर तो अधमी है, बीजेप वाले तो रूच बहजन करते हैं मेरे